बढ़ते हुए तापमान के चलते मौसम विभाग का आज येलो अलर्ट, नागरिकों को सतर्कता का इशारा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान अनुसार आज शुक्रवार 5 अप्रैल को Chandrapur शहर में गर्म हवाएं थी। इस संबंध में येलो अलर्ट दिया गया था। साथ ही नागरिकों को सतर्क रहने की चेतावनी दी है। मनपा स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से हीट स्ट्रोक के खतरे के रोकथाम के लिए विभिन्न उपाय किए जा रहे हैं। नागरिकों को यथासंभव दोपहर 12 बजे से शाम 4 बजे के बीच तेज धूप से बाहर निकलने से बचना चाहिए। नागरिकों को घर को ठंडा रखने के लिए कूल रूफ टेक्नोलॉजी का उपयोग करना चाहिए। घर की छत पर हीट इंसुलेटिंग अर्थात उष्णता रोधक पेंट लगाना चाहिए। इससे तापमान को 2 से 3 डिग्री तक कम करने में मदद मिलती है। लू के कारण आपातकालीन स्थिति में एम्बुलेंस को कॉल करना चाहिए। इसके लिए 108 नंबर भी उपलब्ध कराया गया है। यातायात विभाग को 12 से 3 बजे तक ट्रैफिक सिग्नल बंद रखने के निर्देश दिए गए हैं ताकि नागरिकों को ट्रैफिक सिग्नल पर ज्यादा देर तक खड़ा न रहना पड़े। नागरिकों को लू के खतरे से बचने के लिए जिला सामान्य अस्पताल में शीत वार्ड की व्यवस्था की गई है। येलो अलर्ट की अवधि के दौरान दोपहर 12 बजे से शाम 4 बजे के बीच धूप के संपर्क में आने से बचना चाहिए। इन दिनों में हल्के वजन, हल्के रंग और ढीले कपड़ों का प्रयोग करना चाहिए। गर्मी के कारण शरीर में बहुत अधिक पसीना निकलता है, इसलिए शरीर में पानी की मात्रा कम हो जाती है। इससे बनाए रखने के लिए इन दिनों में अधिक पानी पिए। शराब, चाय, कॉफी, सोडा युक्त कोल्ड ड्रिंक के सेवन से बचे। यह पदार्थ शरीर में पानी की मात्रा को कम करते हैं और घर पर बने पेय जैसे लस्सी, छाछ, नींबू पानी, तोरी, चावल का पानी, आम का पेस्ट, नारियल का पानी आदि का सेवन करें। इससे डिहाइड्रेशन नहीं होता। सिर पर टोपी या दुपट्टा या रुमाल बांधे। छोटे बच्चों, बुजुर्गों और स्वास्थ्य समस्याओं वाले लोगों को इन दिनों में विशेष ध्यान रखना चाहिए। ठंडे स्थान वातावरण में रहे और ठंडे पानी से स्नान करें। बासी भोजन और उच्च प्रोटीन वाले खाद्य पदार्थ को खाने से बचें। धूप में यात्रा करते समय आंखों पर चश्मा लगाना चाहिए। टोपी छाते का प्रयोग करना चाहिए।